आघातवर्ध्य एवं आघातवर्ध्यता किसे कहा जाता है, इसे ही आज हम जानने वाले हैं। तो देखिए, जैसे ही आप लोहा, ये सब क्या है, सोना, चांदी, ये सभी आपके धातु के उदाहरण हैं। और आपने देखा होगा यदि हम लोहे को पीटते हैं, जैसे इस तरह से देखिए, इसे पीटेंगे तो ये चादर के समान फैल जाएगा। फैलना मतलब होता है, देखिए इस तरह से फैल गया ये बड़ा, ठीक है, तो इसे कहते हैं फैलना चादर के समान। तो जब धातु को पीटते हैं तो वहाँ चादर के समान फैल जाती है। ध्यान से समझिएगा, जब धातु को पीटते हैं तो चादर के समान फैल जाती है, इसे ही आघातवर्ध्य कहते हैं। और आपसे पूछा भी जाता है टेंथ क्लास में कि आघातवर्ध्य का क्या अर्थ है, तो यहाँ है देखिए, आघातवर्ध्य का मतलब होता है फैलना, ठीक है। तो जब किसी धातु को पीटते हैं तो वहाँ चादर के समान फैल जाती है, इसे ही आघातवर्ध्य कहते हैं। लेकिन आघातवर्ध्यता किसे कहते हैं? धातु का ये जो फैलने का गुण है, इसे ही आघातवर्ध्यता कहा जाता है। इसी के आगे जोड़िएगा, तथा धातु के इस गुण को ही आघातवर्ध्यता कहते हैं। तो आशा करता हूं आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि आघातवर्ध्य किसे कहा जाता है और आघातवर्ध्यता क्या होती है, ठीक है। तो बढ़िया से स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा और बहुत ही आसान शब्दों में परिभाषा लिखने का प्रयास किया है। फिर भी कोई डाउट है, कोई भी शंका है, बेझिझक कमेंट करिएगा, आपकी समस्या का समाधान करने का पूरा प्रयास करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ।